इकबाल तो वो है जिसने अपने पाँव की नोक पे लिया है nobel prize को। और फिर जनाब आली I did my matriculation and I took admission in Murray College Sialkot. Murray College फिर एक टर्निंग पॉइंट है मेरी life का। मरे कॉलेज से एक इंस्पिरेशन थी कि allama iqbal यहाँ से पढ़े हुए, ऐसे लगा कि हम मरे कॉलेज नहीं आ रहा, मैं allama iqbal को मिलने जा रहा हूँ। तो allama iqbal से वाकई मुलाकात हुई। वहाँ के जो दरख्त थे, वहाँ उनके नीचे बैठना, उस हॉल को देखना, मौलवी मीर हसन यहाँ आते थे, इनको पढ़ाते थे। फिर पता चला कि मरे यहाँ आके ज़्यादा अवेयरनेस हुई। सफदर एक मैं आइडियोलॉजिकल पर्सनैलिटी हूँ, I am much more impressed by allama iqbal than Faiz. Faiz एक शायर है, इकबाल एक नज़रियाती बंदा है, लेके चल रहा है, उसका तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल मैकेनिज्म है उसका। फैज़ साहब तो कुछ ड्रिफ्ट हुए हुए हैं, ट्रैक से हटे भी हुए हैं, और जिस ट्रैक पे वो चले हुए हैं वहाँ पे भी वो वेल डिफाइंड नहीं है, मैं नहीं मानता। मतलब अगर आप उनको एक प्योर सेक्युलर और प्योर कम्युनिस्ट बनाना चाहें तो वो भी नहीं है। रिलीजन को वो अलहदा सलाम खैरबाद कह चुके हैं। तो मुझे नहीं पता कि उनको शोहरत की तलाश थी या उनके साथ कोई प्रॉब्लम था, लेकिन बड़ी बड़े शायर थे, उनको शायर के आर्टिस्ट में ले लेते हैं। और इकबाल को तो एक डिवाइन मैं कहूँगा ना, वो तो एक रूहानी, वो तो एक फ़लसफ़ा। इकबाल तो वो है जिसने अपने पाँव की नोक पे लिया है nobel prize को, अपने जूते की खाक समझा है ऐसे किसी दुनियावी चीज़ों को, हत्ता कि शायरी के अंदर अपना एक रुख का तअय्युन किया है। क्योंकि मैं मरे कॉलेज की बात कर रहा हूँ तो फिर मरे कॉलेज इकबाल के बगैर तो तज़किरा नहीं होगा, और फिर मैं शायर भी हूँ तो कहीं ना कहीं तो इकबाल ने वार किया है ना। गो कि वो वाला वार अब किया है कि शायरी कौन सी करनी चाहिए। फैज़ साहब भी बड़े मोतरफ हैं इकबाल के। अच्छा, कुछ इनके टीचर्स भी कॉमन थे। तो इकबाल जो है, एक nobel prize वाली मैं बात कर दूं कि जी टैगोर को प्राइज़ मिला, आज तक लोग कहते हैं इकबाल को प्राइज़ नहीं दिया, इकबाल छोटा शायर था। इकबाल बहुत बड़ा शायर था। इकबाल ने अपनी मंजिल का तअय्युन कर लिया था। इकबाल ने शायरी को आवारगी से बचाया। हत्ता कि इकबाल के बारे में मैंने पढ़ा तो उसने कहा कि शायरी शायद मेरा शौक़ नहीं था और शायरी मेरा ऑप्शन, क्योंकि शायरी राइज है और शायरी इस वक्त ज़रूरत है लोगों का माइंड सेटअप, जो माइंड सेट है उसको चेंज करने की, तो इस वक्त इस स्टेटस को में शायरी एक टूल के तौर पे अहम है, इसलिए मैं शायरी कर रहा हूँ।
ये बड़ी बहुत बड़ा फैक्ट है इकबाल के बारे में। अगर इकबाल को ये पता चलता कि शायरी के बगैर मेरी किसी गुफ्तगू से हो, उसने कहा कि बातें तकरीरें हो रही हैं, सर सैयद अहमद खान कुछ कह रहे थे, सब लोग लगे हुए थे, कायद आज़म अपनी एक उनकी फ़िलासफ़ी थी, लेकिन इकबाल क्योंकि एक इंटेलेक्चुअल एक जीनियस था वक्त का, और उसका तयन, उसका जो माखज़ था इंफॉर्मेशन का वो कुरान था, नबी से उसको मोहब्बत थी, उमर का चाहने वाला था, खिलाफत के ऊपर परेशान होता, खिलाफत के टूटने पे, और वहाँ भी उम्मीद रखता है। आज जब हम तुर्की की बात करते हैं कि अनकरीब वो उस पर पहरे पाबंदियाँ ख़त्म होने वाली हैं, तो तैयब उर्दगान जैसा भी है एक हमारे लिए एक आइकॉन है गिवन वर्ल्ड में, इस दुनिया में हम बेहतरी की तलाश में हैं। आज इस मखमसे के दौर में, इस जुल्म व तशद्दुद के दौर में, इस बेअमली के दौर में अगर कोई मज़हब की बात करता है, जैसे कि तैयब उर्दगान है, और कोई इस्लामी खिलाफत की बात ही करता है, तो हमारे हेयर रेजिंग होता हमारे लिए, हमें उम्मीद लग जाती है। अच्छी बात है, लगनी चाहिए। हमें हमारी नीयतों के सिले मिलेंगे। हमें पूछा जाएगा कि उस परेशानी के अहद में जब चीज़ें बड़ी ख़राब थीं, आप सोचते क्या थे? कितना भी आप बना सकते हैं इस दुनिया को, लेकिन सोच तो, imagination is the first step. अगर आप इमेजिनेशन से ही नहीं गुजरते तो कैसे आप मटीरियलाइज़ करेंगे? तो ये इकबाल याद है, अगर उस्मानियों पे कोहे गम टूटा तो क्या गम है कि खूने सद हज़ार अंजुम से होती है सहर पैदा। इकबाल ने उस वक्त उस्मानियों पे कोहे गम टूटने और खिलाफत के इंतकाल पे, ख़ात्मे पे जो आर्जी ख़ात्मा हुआ था, क्योंकि हम तो उम्मीद के साथ चल रहे हैं ना, हमने तो एंड नहीं, हमारा अल्लाह है, हमारा रसूल है, हम नहीं हैं, हमारा अकीदा भी कमज़ोर पड़ गया तो फिर भी हमें पता है कोई चीज़ है जिसके पीछे हम थे, हमारे अंदर कमज़ोरी है, उस चीज़ में कमज़ोरी नहीं। लोग कहते हैं जी मुसलमान, कुछ लोग कहते भी हैं बात कि मुसलमान ठीक नहीं है, इस्लाम ठीक है, तो ऐसा ही बात। अच्छा, ये कैसे मुमकिन है? मेरे सामने एक कैमरा है, इस कैमरे को बनाने वाला इस कैमरे के बारे में बेस्ट जानता है, बिल गेट्स के बारे में, माइक्रोसॉफ्ट के बारे में बात करेगा तो हम कहते हैं यार ये बात करेगा। डेमोन्स्ट्रेशन दी जाती है किसी भी प्रोडक्ट की स्टेज के ऊपर कि ये प्रोडक्ट जो है ये हमने लॉन्च की, इसको ऑपरेट कैसे करना है, इसका कौन सा बटन क्यों है, इसकी life कैसे बढ़ाई जा सकती है, इसके अंदर ट्रबल शूटिंग क्या है, ये वो वगैरह। अल्लाह को नहीं पता अपनी तख्लीक का इसकी ट्रबल शूटिंग क्या है, इसको कहाँ करना है। उसने किताब भी भेजी है, ख़ासतौर पर मुसलमानों के लिए मैसेज है, तो तुम्हें तो पता है, फिर इधर उधर कहाँ ढूंढते हो चीज़ों को।